हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel the learning circle पे। दोस्तों, आज मैं आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो लेके आया हूँ मध्य प्रदेश की योजनाओं से संबंधित। इसमें मैं मैं आपको बताऊंगा मध्य प्रदेश की महत्वपूर्ण योजनाएं 2020 और 2021 जो अभी फ़िलहाल चल रही हैं। कौन सी योजना कब शुरू हुई इसके बारे में अपन चर्चा करेंगे दोस्तों। इसमें मैंने यहाँ पे आपके लिए कुछ योजनाएं लिख भी रखी हैं, आप देख सकते हैं। तो दोस्तों इसकी PDF भी आपको अवेलेबल हो जाएगी टेलीग्राम चैनल पे, वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको वहाँ से लिंक से आप डाउनलोड कर सकते हैं। चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं वीडियो। वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आप सबसे रिक्वेस्ट करना चाहता हूँ, अगर आप चैनल पे नए हैं तो कृपया चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं। चलिए शुरू करते हैं। देखिए दोस्तों, पहली योजना देख लेते हैं, जीवन शक्ति योजना। योजना का नाम है मुख्यमंत्री जीवन शक्ति योजना मध्य प्रदेश। इनके द्वारा शुरू की गई मध्य प्रदेश सरकार के द्वारा। विभाग का नाम है उद्योग नीति एवं निवेश प्रोत्साहन विभाग मध्य प्रदेश। आरंभिक तिथि जो है 25 अप्रैल सन 2020। उद्देश्य है शहरी महिलाओं की बेरोजगारी दूर करना। लाभार्थी हैं राज्य की महिलाएं, तो राज्य की महिलाओं के लिए है ये, जिससे वो अपनी बेरोजगारी दूर कर सकें, ठीक है। क्योंकि कोविड नाइन्टीन के कारण बहुत ही असमंजस में है कहानी, तो इस कारण से ये योजना को शुरू करना काफ़ी ज़रूरी हो गया था। बढ़ते हैं अगली योजना की तरफ। देखिए अगली योजना है रोजगार सेतु योजना। तो रोजगार सेतु योजना से आपको समझ में आ ही रहा होगा, ये रोजगार संबंधित योजना है। योजना का नाम है रोजगार सेतु योजना। इनके द्वारा शुरू की गई मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान के द्वारा। आरंभिक तिथि है 27 मई सन 2020। उद्देश्य रोजगार उपलब्ध कराना। लाभार्थी राज्य के प्रवासी मजदूर। जैसा आपको पता होगा बहुत सारे राज्य में मध्य प्रदेश के मजदूर काम करते थे, वहाँ से क्या उन्हें वापस आना पड़ा लॉकडाउन के समय, वो लोगों की नौकरी चली गई और इस कारण से यहाँ पे सरकार ने उन लोगों को रोज़गार प्रदान करने के लिए यहाँ पे ये योजना चलाई, रोजगार सेतु योजना। तो आपको यहाँ पे जो इसके जो लाभार्थी हैं राज्य के प्रवासी मजदूर हैं जो अलग-अलग राज्यों में काम करते थे, उन लोगों को लाभ मिल सके इसलिए योजना को चलाना अति आवश्यक है। देखिए अब अगली योजना की तरफ बढ़ते हैं, किसान कल्याण योजना। पूरा नाम देख लीजिए, मध्य प्रदेश मुख्यमंत्री किसान कल्याण योजना। किसने आरंभ की? मध्य प्रदेश सरकार ने। इसकी जो आरंभ तिथि है वो है 26 सितंबर सन 2020। इसका उद्देश्य है 4000 रुपये की आर्थिक सहायता प्रदान करना। ये 2000 2000 करके दो किस्तों में दिए जाएंगे, ठीक है। तो आपको याद रखना है 4000 रुपये दिए जाएंगे साल में। लाभार्थी कौन है? मध्य प्रदेश के किसानों के लिए की गई है, क्योंकि क्या हुआ कि ये जो 2020 है ये काफ़ी ऐसा साल रहा है, इसमें सबको काफ़ी अपना गुजर बसर करने के लिए काफ़ी समस्याओं से जूझना पड़ा है। इस कारण से सरकार ने किसानों के लिए ये योजना लेके आए हैं वो, ठीक है। तो आपको याद रखना है। बढ़ते हैं अगली योजना की तरफ। देखिए अगली योजना स्वरोजगार योजना। तो ये स्वरोजगार योजना भी रोजगार से ही संबंधित है। देखिए योजना का नाम देख लेते हैं, MP मुख्यमंत्री स्वरोजगार योजना। ये किसने लॉन्च की है? मध्य प्रदेश सरकार ने। योजना कब शुरू हुई? 1 अगस्त 2014 को। ये योजना कब शुरू हुई है? 1 अगस्त 2014 को। और योजना का जो उद्देश्य है वो आप देखिए, प्रदेश के नागरिकों को स्वरोजगार के लिए प्रोत्साहित करना। ठीक है, इसमें क्या अपन खुद से रोजगार कर सकते हैं। ये क्या होता है, एक एंटरप्रेन्योर होता है, आपने सुना होगा, उद्यमिता से संबंधित होता है, उद्यमी, उसके लिए रहता है खुद का व्यापार शुरू करने के लिए। इसमें जो है लाभार्थी कौन होंगे? मध्य प्रदेश के नागरिकों के लिए है ये। इसमें जो लागत लगी है वो लगी पचास हज़ार से दस लाख रुपए तक आप क्या कर सकते हैं, ले सकते हैं बिजनेस स्टार्ट करने के लिए। ठीक है, अपना खुद का रोजगार स्टार्ट करने के लिए ये आप उधार ले सकते हैं लोन के रूप में। ठीक है, बढ़ते हैं अगली योजना की तरफ। देखिए ये योजना का नाम है संबल योजना। संबल योजना, योजना का पूरा नाम देख लेते हैं, मध्य प्रदेश नया सवेरा योजना के नाम से अभी जाना जा, जानी जाती है ये। इसका पुराना नाम था मध्य प्रदेश मुख्यमंत्री जन कल्याण संबल योजना, ये इसका पुराना नाम था। अब योजना को शुरू किया गया है 3 जुलाई सन 2018 को। ठीक है, इसे जो विभाग जिसने शुरू किया है उसका नाम है श्रम विभाग। इसका उद्देश्य है गरीब रेखा के नीचे जीवन यापन करने वाले परिवारों को दो सौ रुपये की लागत से बिजली प्रदान की जाएगी। ठीक है, अब जो दो सौ रुपये से नीचे की बिजली जो है ना मुफ्त दी जाएगी, कोई दिक्कत नहीं है इसके लिए। लाभार्थी असंगठित क्षेत्रों के श्रमिक मजदूर, अब जो श्रमिक मजदूर हैं जो काम कर रहे हैं उनके लिए एक हिसाब से देखा जाए तो फ्री बिजली की ये योजना लेके आई है सरकार। चलिए बढ़ते हैं अगली योजना की तरफ। दोस्तों अगर आपने अभी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो सब्सक्राइब कर लें, और टेलीग्राम चैनल है इस पर आपको यहाँ की PDF मिल जाएगी, तो उसकी लिंक ये नीचे दे रखी है, तो आप यहाँ से चेक कर सकते हैं, ये नीचे साइड यहाँ पे दे रखी है। ठीक है, बढ़ते हैं अगली योजना की तरफ। देखिए अगली योजना है प्रधानमंत्री स्वनिधि योजना। योजना का नाम स्वनिधि योजना, ये मध्य प्रदेश सरकार ने भी इसे चलाया है, प्रधानमंत्री मोदी जी के द्वारा ये स्टार्ट की गई थी। फिर इनने शुरू की किसने? प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, और फिर सब राज्यों ने इसे धीरे धीरे अपनाना चालू कर दिया। लॉन्च की तारीख थी इसकी 1 जून 2020 को शुरू हुई। इसका उद्देश्य वही है लोन प्रदान करना, और लाभार्थी हैं रेहाड़ी पटरी वाले, मतलब जो रेलवे स्टेशन पे काम करते हैं वो जो लोग, उनके लिए ये योजना है। उससे दस हज़ार रुपये एक वर्ष के लिए उधार ले सकते हैं। ये लोन के रूप में सरकार इन्हें एक साल के लिए दस हज़ार रुपये देगी, उससे अपना ये बिजनेस या जो भी करना चाहें कर सकते हैं। ठीक है, गुजर बसर के लिए है, क्योंकि अपन जानते हैं कि कोविड नाइन्टीन के कारण जो 2020 ऐसा साल रहा है, ट्रेनें भी नहीं चल पाई, पूरा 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 विश्व ही रुक सा गया था। इस कारण से ये योजना चलाई गई है। ये लोग तो भूखे से मरने लगे थे, क्योंकि इनका काम सब ट्रेनों से ही चलता था, ट्रेनें आती थी तो इनका सामान बिकता था, तो इन लोगों को रोज़गार मिलता था। अब क्या हुआ, रोज़गार इनका छिन गया है, तो ये इसके लिए इन्हें दस हज़ार रुपये वार्षिक के रूप से दिए जाएँ और इससे ये अपना बिजनेस दोबारा से स्टार्ट कर लें। ठीक है, बढ़ते हैं अगली योजना की तरफ। देखिए गरीब कल्याण रोजगार योजना, योजना का नाम है गरीब कल्याण रोजगार योजना।
इसमें आपको क्या करना है, देखिए योजना का नाम देख लेते हैं, प्रधानमंत्री गरीब कल्याण रोजगार योजना लॉन्च, लॉन्च किया गया है इसे। देश के वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन जी ने इसे स्टार्ट किया था। योजना की शुरुआत प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के नेतृत्व में हुई थी, उनके द्वारा हुई थी। उसकी जो तारीख है वो है 20 जून 2021। और जो लाभार्थी लोग रहेंगे वो देश के सभी प्रवासी मजदूर। देखिए मजदूरों से रिलेटेड बहुत सारी योजनाएं चलाई गई कोविड नाइन्टीन के कारण से, तो आपको सभी की सभी योजनाएं याद रखनी है। सरकारी बजट देखा जाए तो पचास हज़ार करोड़ रुपए का बजट रखा गया है। अब योजना का उद्देश्य देश के सभी प्रवासी मजदूरों को रोजगार के अवसर प्रदान करना। बिहार, उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, राजस्थान, उड़ीसा और झारखंड, ये यहाँ से छः राज्यों के जो लोग हैं खासकर के लिए ये योजना इन्हीं के लिए, इसमें मध्य प्रदेश का भी नाम है, इसलिए मैंने इस योजना को यहाँ पे लिखा है। कार्य अवधि क्या है, 125 दिन का निश्चित रोजगार देना है। इन्हें जो है 125 दिन के लिए नौकरी देना ही आवश्यक, वही तरीके से अपन को ये इंपॉर्टेंट हो जाता है, इसलिए अपने लिए कि उनको 125 दिन के लिए निश्चित रोजगार देने वाली योजना है ये। ठीक है, बढ़ते हैं अगली योजना की तरफ। देखिए मध्य प्रदेश सुपर हंड्रेड योजना, ये क्या है, बच्चों के लिए है, जो बच्चे टॉप करते हैं, मेरिट लिस्ट में आते हैं, उन 100 बच्चों को चुना जाएगा। मध्य प्रदेश सुपर हंड्रेड योजना, 100 बच्चे जिन्होंने टॉप किया है उन्हें देखा जाता है इसमें। योजना का नाम है सुपर हंड्रेड योजना। ठीक है, सुपर हंड्रेड योजना के नाम से जानी जाती है। योजना की शुरुआत हुई है 2012-13 में। देखिए शुरुआत हुई 2012-13 में। योजना की देखरेख मध्य प्रदेश शिक्षा विभाग करता है और योजना का लक्ष्य है 100 मेरिट छात्रों का को प्रदेश के प्रसिद्ध दो सरकारी स्कूलों में मुफ्त एडमिशन देना। ठीक है, जो बच्चे आगे पढ़ना चाहते हैं उनके लिए ऐसा है, जो 100 बच्चे मेरिट में से छांटते हैं और और उन लोगों को दो स्कूल हैं, एक भोपाल का स्कूल है, एक इंदौर का स्कूल है। मैं उनके नाम पढ़ देता हूँ आपको। सुपर हंड्रेड योजना के अनुसार सभी मेधावी छात्रों को भोपाल के सुभाष हायर सेकेंडरी स्कूल और इंदौर के मल्हार आश्रम स्कूल में मुफ्त एडमिशन दिया जाएगा। इसके लिए ये योजना बनाई गई है जिससे बच्चे जो हैं आगे बढ़ सकें। ठीक है, उन्हें प्रोत्साहन देने के लिए है ये। बढ़ते हैं अगली योजना की तरफ। अगली योजना है इंतजार आपका सोशल मीडिया अभियान। ये योजना पर्यटन से जुड़ी हुई है, पर्यटक क्षेत्र के लिए है। योजना का नाम है इंतजार आपका। शुभारंभ हुआ 5 जुलाई 2020। विभाग मध्य प्रदेश पर्यटन बोर्ड एमपीटीबी। उद्देश्य है सभी पर्यटक स्थलों को खूबसूरत तरीके से वर्णन करके पर्यटकों को आमंत्रित करना। देखिए क्या है, सोशल मीडिया के आधार से इन जगहों को लोगों तक पहुंचाने के लिए कि ये जगह कितनी अच्छी हैं, जिससे लोग यहाँ पे घूमने आएँ और लोगों को रोज़गार मिल सके। इस कारण से सरकार ने ये पहल की है। तो आपको ये याद रखना है, एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से ये सारी की सारी योजनाएं बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाती हैं और एग्जाम में 2 से 3 नंबर की पूछी ही जा रही हैं, तो आपको ये याद रखना है। यह अभियान राज्य के पर्यटन स्थल, स्थलों पर पर्यटकों को आकर्षित करने के लिए सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर शुरू की गई है। सोशल मीडिया पे इससे रिलेटेड काफ़ी चीज़ें वो डालते हैं। इससे क्या होता है, पर्यटन विभाग थोड़ा आकर्षित कर रहा है लोगों को मध्य प्रदेश में आने के लिए, घूमने के लिए। ठीक है, बढ़ते हैं अगली योजना की तरफ। अगली योजना है चरण पादुका योजना। चरण पादुका तो आप समझ ही गए होंगे क्या जूते या चप्पल से ही रिलेटेड होता है, अपने पैरों में पहनने वाली चीज़ हो जाती है। तो चरण पादुका योजना, योजना का नाम है चरण पादुका योजना। इसका शुभारंभ हुआ 19 अप्रैल 2018 को। उद्देश्य ये है तेंदुपत्ता संग्राहकों को जूते एवं चप्पल उपलब्ध कराना। उन लोगों को क्या जूते और चप्पल उपलब्ध कराना, क्योंकि वो अधिकतर नंगे पैर ही घूमते हैं। शुभारंभ जिला, जिला सिंगरौली, मध्य प्रदेश। ये सिंगरौली जिले में मध्य प्रदेश के यहाँ से इसका शुभारंभ हुआ, स्टार्टिंग हुई है। तो आपको ये याद रखना है चरण पादुका योजना किससे रिलेटेड है। ठीक है, बढ़ते हैं अगले फैक्ट की तरफ अपने। देखिए अगली योजना मध्य प्रदेश महा आयुष्मान योजना। देखो ये तो बिल्कुल चरम सीमा पे चल रही है, बिल्कुल बहुत ही स्पीड से चल रही है, आपने देखा होगा। इसमें क्या है, 5 लाख तक का इलाज फ्री है। तो इस कारण से अभी इसके जो आयुष्मान कार्ड्स बन रहे हैं, अगर आपने नहीं बनवाया तो बिल्कुल नज़दीकी केंद्र में जाएं और बनवाएं। इसमें टारगेट रखा गया है, उनने 48 लाख लोग रखे गए हैं अभी तो। अब वैसे ऐसे टारगेट बढ़ता जा रहा है, लोग इसका लाभ उठाते जा रहे हैं। तो योजना का नाम देख लीजिए, महा आयुष्मान योजना। योजना का जो नाम है वो क्या है, महा आयुष्मान योजना। और ये किसके द्वारा शुरू की गई है, स्वास्थ्य मंत्री श्री तुलसी सिलावट जी के द्वारा शुरू की गई थी। तो योजना का प्रारंभ हुआ था 15 अगस्त 2019 को। लाभार्थी है मध्य प्रदेश राज्य के मूल्यवासी और लाभार्थी की संख्या है 48 लाख लोग रखे गए हैं अभी। और योजना की लागत है 900 करोड़ रुपए, जो कि मध्य प्रदेश सरकार उठा रही है इसका पूरा खर्चा। ठीक है, बढ़ते हैं अगली योजना की तरफ। देखिए बढ़ते हैं मुख्यमंत्री कौशल संवर्धन योजना। ठीक है, तो योजना का नाम हो जाता है मुख्यमंत्री कौशल संवर्धन योजना। योजना किसने लॉन्च की, मध्य प्रदेश सरकार ने। योजना का शुभारंभ 2019 में हो गया था। लाभार्थी हैं मध्य प्रदेश के नागरिक और इसका जो उद्देश्य है सभी बेरोजगार युवाओं के कौशल को विकसित करके रोजगार प्राप्त करने में सहायता। तो ये क्या है, एक हिसाब से उन्हें आगे बढ़ाने के लिए एक पहले युवाओं को प्रशिक्षण दिया जा रहा है, ट्रेनिंग दी जा रही है, इससे वो आगे बढ़ें। ठीक है, बढ़ते हैं अपन अगले योजना की तरफ। देखिए मुख्यमंत्री खुशहाल नौनिहाल योजना, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत से कम लोगों को पता है इस योजना के बारे में। देखिए मुख्यमंत्री खुशहाल योजना है, जे योजना का नाम है खुशहाल नौनिहाल। ये योजना लॉन्च हुई थी 2019 में। योजना किसने लॉन्च की, मध्य प्रदेश सरकार। मैंने बिल्कुल आसानी से समझा रखा है आपको, पॉइंट्स बना बना के बड़ा आसान तरीके से। उद्देश्य है मासूम अनाथ बच्चों को बेहतर जीवन देना और लाभार्थी कौन है, अनाथ बच्चे। अनाथ बच्चों को अच्छे से पढ़ाना और उनकी देखभाल करना, यही इस योजना का जो है उद्देश्य है। तो आपको याद रखना है ये चीज़। बढ़ते हैं अगली योजना की। देखिए हमारा घर हमारा विद्यालय, ये कोविड नाइन्टीन के कारण से ये योजना चालू की गई।
क्योंकि सारे स्कूल हो गए थे बंद, ऑनलाइन पढ़ाने के लिए इस योजना को बनाया गया। हमारा घर हमारा विद्यालय, जैसे स्कूल में पीरियड्स लगते हैं, बेल बजती है, उसी तरीके से ये योजना में भी हुआ। योजना का नाम है मध्य प्रदेश हमारा घर हमारा विद्यालय। तो घर को ही विद्यालय बना दिया है, बिल्कुल जैसा बेल बजती थी, एक पीरियड खत्म होता था फिर दूसरी टीचर आती थी, उसी प्रकार से यहाँ पे भी चल रहा है। ये इनके द्वारा शुरू की गई है मध्य प्रदेश मुख्यमंत्री जी के द्वारा, और लॉन्च की तारीख है 1 जुलाई 2020। लाभार्थी हैं विद्यार्थी, स्कूल के बच्चे, और उद्देश्य है विद्यार्थियों को की जो शैक्षिक निरंतरता है ना उसको आगे बढ़ाना। देखिए क्या है, क्योंकि बच्चों की पढ़ाई पिछड़ रही थी, इस कारण से इस योजना को लेके आना पड़ा, ये अभियान शुरू करना पड़ा, क्योंकि बच्चों की पढ़ाई पिछड़े ना और उन्हें घर बैठे ही पूरी की पूरी नॉलेज हो जाए और पूरा का पूरा सिलेबस उनका कंप्लीट हो जाए। इस कारण से ये कोविड नाइन्टीन के कारण इस अभियान को चलाना पड़ा। ठीक है, बढ़ते हैं अगली योजना की तरफ। देखिए निष्ठा विद्युत मित्र योजना। देखिए निष्ठा विद्युत मित्र योजना है ये योजना का नाम निष्ठा विद्युत मित्र योजना। शुरुआत इसकी मध्य, मध्य क्षेत्र विद्युत वितरण कंपनी, ठीक है। शुभारंभ 10 जून 2020 को हुआ। लाभार्थी हैं महिलाओं के समूह, और इसका उद्देश्य रखा गया है रोजगार के अवसर प्रदान करना। इसका जो उद्देश्य है वो है रोजगार के अवसर प्रदान करना। क्या है ये महिलाएँ इसमें काम करती हैं, कंपनी के राजस्व को बढ़ाने के लिए साथ-साथ महिलाओं को अतिरिक्त आय जुटाने में मदद कर, करती है। तो इसमें क्या रहता है कि इसमें महिलाएँ मदद करती हैं इस कंपनी को चलाने के लिए, राजस्व को बढ़ाने के लिए, ठीक है। केंद्र सर, सरकारी योजनाओं में शामिल है ये, तो आपको ये याद रखना है। इसमें महिलाओं का समूह रहता है, वो काम करता है सब तरीके से। देखिए युवा स्वाभिमान योजना। अब देखिए युवा स्वाभिमान योजना, योजना का नाम युवा स्वाभिमान योजना, जिसका शुभारंभ cm कमलनाथ ने किया था। विभाग शहरी विकास और आवास विभाग। योजना शुरू करने की तारीख थी 12 फरवरी 2019। लाभार्थी शहर क्षेत्र के बेरोजगार युवा, बेरोजगार युवाओं के लिए था। उद्देश्य था 365 दिनों का रोजगार प्रदान करना। रोजगार का प्रकार था राज्य सरकार की योजना। अब देखो क्या ये योजना राज्य सरकार की है, मध्य प्रदेश सरकार ने शुरू की थी। इसमें 365 दिन का जो है रोजगार देना था बेरोजगार लोगों को। इसमें क्या है, अब मध्य प्रदेश के जो नागरिक हैं उन लोगों के लिए रोजगार के लिए सरकार ने ये पहल की थी। बढ़ते हैं अगली योजना की तरफ। देखिए अगली योजना एक जिला एक उत्पाद योजना, वन डिस्ट्रिक्ट वन प्रोडक्ट, ठीक है। योजना का नाम है एक जिला एक उत्पाद योजना। इसकी, इसकी जो शुरुआत की गई है वो आत्मनिर्भर मध्य प्रदेश के अंतर्गत की गई है। लॉन्च की जो तारीख है वो है 2018 और जो विभाग है किसान कल्याण तथा कृषि विभाग, कृषि विकास, ये इसका विभाग है। उद्देश्य है जिले के छोटे, मध्यम और परंपरागत उद्योगों को आगे बढ़ाना। इसमें जो सब्जी वगैरह उगाते हैं और जो छोटे-मोटे काम करते हैं, मतलब कृषि से संबंधित, उन्हें आगे बढ़ाना है। जैसे बुरहानपुर के केले को विश्व स्तर पर पहचान दिलाई जाए और बुरहानपुर में एक अच्छी फैक्ट्री भी खोल रहे हैं इससे रिलेटेड, तो ये इंपॉर्टेंट हो जाता है इस कारण से। मध्य प्रदेश के बुरहानपुर से रिलेटेड है ये, और वहाँ पे अब धीरे धीरे करके सब जिलों में आता जा रहा है, तो इसके लिए ये इम्पोर्टेंट हो जाता है। बढ़ते हैं अगली योजना की तरफ। देखिए thanks mom अभियान। Thanks mom अभियान से आपको समझ में आ गया होगा कि ये क्या है। ये योजना, इसका नाम है thanks mom अभियान। ये मध्य प्रदेश सरकार द्वारा चलाया जा रहा है। इसका जो आधिकारिक नाम है ना, वो है संयुक्त राष्ट्र विश्व पर्यावरण दिवस द्वारा। क्या हुआ था इसमें कि ये विश्व पर्यावरण दिवस वाले दिन सभी लोगों ने क्या किया था, पेड़ उगाए थे, पौधे उगाए थे। यहाँ पे पौधे उगाए थे, तो उसके अन्य नाम से भी जाना जाता है, ये इको डे के नाम से जाना जाता है, वर्ल्ड एनवायरनमेंट डे के नाम से जाता है, जिसे अपन world environment day W E D भी कहते हैं। ये 5 जून 2020 के दिन क्या हुआ था कि सभी कार्यालयों में क्या हुआ था, लोगों ने पौधे उगाए थे और उनका बिल्कुल जैसे माँ ध्यान रखती है ना, बिल्कुल वैसे ही ध्यान रखना था। ठीक है, तिथि क्या थी, 5 जून 2020। और प्रकार देखो क्या, वैसे ये अंतर्राष्ट्रीय जो अपना राष्ट्र विश्व पर्यावरण दिवस है संयुक्त राष्ट्र का, इसमें क्या 5 जून को होता है। ये 5 जून 2020 को इसे भारत में और सब लोगों ने अधिकतर क्या किया है, बहुत सारे पौधे उगाए हैं और हर एक इंसान को पौधे की जिम्मेदारी दी गई है कि वो इसे माँ की तरह बिल्कुल पाले। इसका उद्देश्य है पूरे विश्व को पर्यावरण की सुरक्षा क्यों करनी चाहिए, इसे समझने हेतु। इससे क्या अपन समझें पर्यावरण को क्यों बचाना चाहिए, उसकी सुरक्षा कैसे करनी चाहिए, उस चीज़ को समझें। अनुष्ठान क्या है, पर्यावरण की सुरक्षा। अब मध्य प्रदेश में thanks mom नाम से वृक्षारोपण अभियान शुरू हुआ। परिसर में नीम, अमरूद, आम, चांदनी, पारिजात और तुलसी के पौधे लगाए गए। तो यहाँ पे बहुत सारे प्रकार के पौधे लगाए गए हैं और एक एक कर्मचारी को इसकी जो है सौंपा गया है कि आपको कैसे उन्हें देखभाल करनी है। ठीक है, बढ़ते हैं अगली योजना की तरफ। देखिए सेफ सिटी कार्यक्रम। सेफ सिटी कार्यक्रम लड़कियों के लिए चालू किया गया है। देखिए योजना का नाम है सेफ सिटी कार्यक्रम। विभाग है महिला बाल विकास विभाग और अवधि इसकी है 2019 से 20 और वर्ष 2021 से 22। अब देखिए 2022 तक ये योजना अभी करी गई है, आगे भी बढ़ा सकते हैं, उसका अभी निश्चित नहीं है। उद्देश्य है मध्य प्रदेश में महिलाओं, लड़कियों और बच्चों पर विभिन्न सार्वजनिक स्थानों पर हिंसा और उत्पीड़न को रोकने और उन्हें सुरक्षित करने के मद्देनजर रखते हुए इस योजना को चलाया गया है, इस कार्यक्रम को चलाया गया है। और ये कार्यक्रम इसीलिए है तो ये महिलाओं के साथ जो जातियाँ होती हैं उस पर पाबंदी लगाने के लिए। क्रियान्वयन वाले छः शहर, पहले छः शहर को टारगेट किया गया है, जो बड़े महानगर हैं यहाँ के, मध्य प्रदेश के बड़े बड़े जो शहर हैं उन्हें टारगेट किया गया है। भोपाल, इंदौर, जबलपुर, ग्वालियर, छतरपुर, छिंदवाड़ा, ये बड़े बड़े शहरों में पहले ये योजना चलाई जाएगी, फिर धीरे धीरे आगे भी होगा। तो ये आपको याद रखना है।
बढ़ते हैं अगली योजना की तरफ, दीदी वाहन सेवा योजना। देखिए दीदी वाहन सेवा योजना, इसमें जो इसका योजना का नाम है वो है दीदी वाहन सेवा योजना। इसकी जो शुरुआत हुई है ग्रामीण आजीविका मिशन की महिलाओं द्वारा की गई है। जो जिला जहाँ से शुरुआत हुई है वो है झाबुआ जिला, मध्य प्रदेश का। उद्देश्य है ग्रामीण आदिवासी क्षेत्रों में गर्भवती ग्रामीण महिलाओं के लिए जीवन रेखा साबित हो। क्या है इसमें जो प्रेग्नेंट लेडीज़ होती हैं उन लोगों को गाड़ी दी जाती है, मतलब फ्री गाड़ी दी जाती है जिससे वो अस्पताल तक पहुंच सकें। तो इसके जो लाभार्थी हैं ग्रामीण आदिवासी महिलाओं के लिए सुरक्षित प्रसव के लिए शुरू की गई है। दीदी वाहन सेवा के तहत पूरी तरह से फ्री वाहन जो है प्रदान किया जाता है। इसमें जो है जो लेडीज़ मैंने आपको बताया ग्रामीण आजीविका मिशन की महिलाएं हैं, इनने ये मिशन चालू किया है और ये पूरी इसकी देखरेख करती हैं जिससे फ्री वाहन की सुविधा हो, जिससे कोई लेट ना हो और समय से अस्पताल पहुंच सके। तो प्रेग्नेंट लेडीज़ के लिए ये बहुत इंपॉर्टेंट है योजना। देखिए बढ़ते हैं अगली योजना की तरफ। देखिए मिलावट से मुक्ति अभियान, ये मिलावट आप देख रहे हैं हर दूसरे सामान में मिलावट आपको मिल ही रही है, तो ये योजना इसलिए मध्य प्रदेश में शुरू करनी पड़ी इसे रोकने के लिए मिलावट को। देखिए मिलावट से मुक्ति अभियान, अब योजना का नाम है मिलावट से मुक्ति अभियान, जिसकी शुरुआत हुई 11 नवंबर 2020, क्योंकि आपको पता ही था कोविड नाइन्टीन का कारण था तो थोड़ा स्ट्रिक्ट रहना पड़ता है, रूल्स भी स्ट्रिक्ट थे और फिर क्या ये चीज़ों में मिलावट का भी दौर चल रहा था क्योंकि सामान की जो शॉर्टेज होने लगी थी, लोग स्टोर करने लगे थे और इस कारण से तो ये योजना को चलाना ज़रूरी हो गया, जिसका शुभारंभ शिवराज सिंह चौहान और स्वास्थ्य मंत्री प्रभुराम चौधरी ने किया। उद्देश्य अलग-अलग स्थानों पर जाकर खाद्य सामग्री की जांच करना। अब देखिए खाद्य सामग्री की जांच करने के लिए चलाई गई, इसका क्रियान्वयन इस अभियान के तहत 9 चलित प्रयोगशाला रवाना की गई। अब 9 चलित प्रयोगशाला जो है वो रवाना की गई थी देखने के लिए कि सब जगह सही से काम हो रहा है या नहीं हो रहा है, जो भी खाने पीने की चीज़ें हैं उनमें कोई मिलावट तो नहीं है, इस कारण के लिए। ठीक है, बढ़ते हैं अगली योजना की तरफ। देखिए अगली योजना जय किसान, जय किसान फसल ऋण माफी योजना। तो योजना का नाम हो जाता है जय किसान फसल ऋण माफी योजना। इसके अंतर्गत मध्य प्रदेश राज्य सरकार ने ये योजना चलाई। शुभारंभ हुआ 22 फरवरी 2019 को। विभाग कौन सा है? किसान कल्याण तथा कृषि विकास विभाग था जिसने ये शुरू की। इसका उद्देश्य है जिन किसानों ने 2 लाख रुपए तक का कर्ज लिया है और चुका नहीं पा रहे हैं उन किसानों को कर्ज माफ कर दिया जाएगा। ठीक है, उन किसानों का जो है कर्ज माफ कर दिया जाएगा। लाभार्थी हैं लघु और सीमांत किसान, जो थोड़े गरीब तबके के किसान हैं जिन पे इतना पैसा नहीं कि वो चुका पाएँ, तो उन लोगों का जो कर्जा है 2 लाख तक का वो माफ़ कर दिया जाएगा।
देखिए बढ़ते हैं अगली योजना की तरफ। रोको टोको अभियान, ये योजना भी कोविड नाइन्टीन के कारण से ही चलाई गई है। रोको टोको अभियान, क्योंकि कोविड के कारण से क्या मास्क वगैरह पहनने के लिए योजना चलाई गई थी। देखिए रोको टोको अभियान मध्य प्रदेश योजना का नाम है। शुभारंभ हुआ था जुलाई 2020 को, मध्य प्रदेश राज्य सरकार ने इसे चालू किया था, शुरुआत की थी। उसका उद्देश्य है राज्य सरकार उन लोगों को लक्षित करेगी जो मास्क नहीं पहनते, उन लोगों को टारगेट किया जाएगा जो मास्क नहीं पहनते। और कार्य क्या रहेगा, राज्य सरकार उन लोगों को मास्क बांटेगी जो सार्वजनिक स्थानों पर मास्क नहीं पहनते, क्योंकि राज्य में सभी सार्वजनिक स्थानों पर मास्क पहनना अनिवार्य है। इस कारण से सरकार उन लोगों को मास्क प्रदान करेगी, यही है, और हिदायत देगी कि मास्क पहने।
अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं। धन्यवाद दोस्तों।